अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही दोस्तों, जो कि इंडिया और इंडिया और दोस्तों कुवैत के बीच आ रही है। साथियों, बताना चाहूँगा कि जैसा कि आप लोगों को पता है कि इंडिया और कुवैत के बीच में नॉर्मल फ्लाइटें नहीं चल रही है। जो भी फ्लाइट चल रही है वंदे भारत मिशन या फिर एयर बबल एग्रीमेंट जो हुआ है दोनों देशों के बीच, वही फ्लाइटें चलाई जा रही है। तो दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से और कुवैत डीसीए की तरफ से ये फैसला लिया गया है कि एयर बबल एग्रीमेंट को दोस्तों और भी एक्सटेंड किया जा रहा है, जो कि 30 सितंबर तक होगा, यानी 30 सितंबर तक और भी इसे बढ़ा दिया गया है। यदि आप कुवैत से ट्रैवल करना चाहते हो इंडिया या इंडिया से कुवैत, तो दोस्तों यदि इमरजेंसी में आप जाना चाहते हो तो एयर बबल एग्रीमेंट के तहत दोस्तों आप ट्रैवल कर सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। पर दोस्तों नॉर्मल फ्लाइट के बारे में यदि आपने जो भी लोग पूछा तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, इंडियन डीसीए की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि 30 सितंबर तक सभी नॉर्मल फ्लाइटों को डेट को एक्सटेंड किया गया है, क्योंकि इसके पीछे रीज़न ये था, इंडिया में कोरोना वायरस को बढ़ाव को देखते हुए ये फैसला को लिया गया था। तो फिलहाल दोस्तों अभी इंडिया और इंडिया कुवैत के बीच में तो एयर बबल एग्रीमेंट है जो है वो वो तीस सितंबर तक बढ़ा दिया गया। यदि आप ट्रैवल करना चाहते हो तो ट्रैवल आप कर सकते हो। अगली जो खबर साथियों आ रही है वो भी बहुत ही अच्छी खबर साथियों आ रही है, इंडिया से ही आ रही है। तो बताना चाहूँगा साथियों, एक इंडिया की एक कंपनी है supreme travel tours and company, जो कि दोस्तों चेन्नई और कुवैत के बीच में फ्लाइटें चलवाती है। तो सुप्रीम ट्रैवल टूर दोस्तों यदि आप गूगल में सर्च करोगे तो इसके बारे में पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो उनके तरफ से ये कहना है कि जो भी डायरेक्ट साउथ इंडिया यानी चेन्नई या फिर दोस्तों साउथ इंडिया में कहीं भी फ्लाइट जो लाइन करती है, यदि आप डायरेक्ट फ्लाइट चाहते हैं, इमरजेंसी में टिकट लेना चाहते हैं, तो ये सुप्रीम ट्रैवल टूर की तरफ से ये ऑफर दिया गया है दोस्तों। फ्लाइट की टिकट जो है वो बुकिंग कर सकते हो और आप कुवैत से इंडिया या फिर इंडिया से कुवैत आप ट्रैवल कर सकते हो। दोस्तों इसका मैं नंबर नहीं दे सकता हूँ क्योंकि नंबर मेरे पास नहीं है। आप गूगल में दोस्तों सिंपली सर्च कीजिएगा सुप्रीम ट्रैवल टूर्स। दोस्तों ये चेन्नई की एक कंपनी है, तो इसमें ये गूगल में यदि आप सर्च करते हो तो वहाँ से आपको काफ़ी जानकारी आपको वहाँ से मिल जाएगा। तो वहाँ से इस पूरी जानकारी को वहाँ से आप वहाँ से प्राप्त कर सकते हो। अगली जो खबर साथियों आ रही है वो वेदर डिजास्टर, ये दोस्तों यूएन की तरफ से आ रही है, यूएन नेशन की तरफ से। यूएन नेशन का कहना है कि weather decided kill two million in last fifteen year. दोस्तों बताना चाहूँगा कि यूएन का ये कहना है कि 50 सालों के भीतर में करीब करीब दो, दो मिलियन यानी 20 लाख लोग अब तक वेदर डिजास्टर यानी दोस्तों मौसम के परिवर्तन के कारण या फिर मौसम के कोई जो तबाही आता है उसको उससे 20 लाख लोगों की अब तक वहाँ पे मौतें हो चुकी हैं पूरी दुनिया में। बताना चाहूँगा साथियों कि दो मिलियन होता है 20 लाख, और जैसे कि बाढ़ आना या फिर कोई आंधी तूफान आना या फिर भूकंप आना, इसी यही सब चीज़ों को कहा जाता है वेदर डिजास्टर, जिसके वजह से 20 लाख लोग अब तक वहाँ पे मारे जा चुके हैं। अगली जो खबर साथियों आ रही काफ़ी बुरी खबर साथियों, यदि आप <clears throat> सिद्धार्थ शुक्ला जो कि जिनका फोटो आप देख रहे हैं, सिद्धार्थ शुक्ला दोस्तों जो कि बिग बॉस थर्टीन के ये विनर थे, जो कि आसिम रियाज को ये हराकर विनर बने थे। साथियों इनकी आज मौत हो गई है, जो कि इनका मौत जो हुआ वो हार्ट अटैक के कारण इनकी मौत हुई है। दोस्तों ये इनका नाम था सिद्धार्थ शुक्ला बहुत ही बड़े दोस्तों ये अभिनेता थे, खास करके सीरियल्स में ज़्यादा आपको देखने को ये मिलता होगा। तो फिलहाल इनकी मौत हो चुकी है, हार्ट अटैक के कारण दोस्तों इनकी मौत हुई है। अगली जो खबर आ रही है, woman ends her life by hanging herself. साथियों, एक कुवैत में एक महिला अपने आप को फांसी लगाकर वो जान दे दी है। दोस्तों बताना चाहूँगा ये साइकोलॉजिकल अनस्टेबल थी, मतलब उसके दिमागी हालात बताया जा रहा सही नहीं थी। वो अपने अपार्टमेंट में दोस्तों सीलिंग फैन में अपने कपड़े को बांधकर वो फांसी लगा के वो अपनी जान को दे दी है। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का कहना है कहना है कि ये पुलिस को पुलिस की तरफ से इसकी बॉडी को बरामद कर लिया गया है। फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को फॉरेंसिक डिपार्टमेंट को बॉडी को भेज दिया गया है और इसकी पोस्टमार्टम किया जा रहा है। दोस्तों ये महिला की उम्र लगभग तीस से चालीस साल चालीस साल लगभग इसकी उम्र थी। फिलहाल इसकी मौत हो चुकी है। तो ये कुछ खबर थी साथियों जो कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दे, दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट।